Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे मार्केट में करेक्शन, गिरावट आपके सामने में है और आप सोच रहे होंगे ऐसी गिरावट में कौन से स्टॉक के ऊपर नजर डाली जाए, क्योंकि कंडीशन बद से बदतर होती जा रही है जो आपको सामने दिख रहा है। ऐसा लग रहा है पूरे देश में कहीं पे भी ना कोई स्टेट गवर्नमेंट है ना कोई सेंट्रल गवर्नमेंट है। और मैं तो आपको यही कहूँगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से बातें करते रहिए, मोरल सपोर्ट देते रहिए और बाकी जिस तरीके की भी आप हेल्प कर पाओ और हेल्प ज़रूर कीजिए, क्योंकि अभी क्या है इसी तरीके से काम चल रहा है। देयर इज नो गवर्नमेंट, पूरा का पूरा ऐसा लग रहा है। आप खुद सोचिए, देखिए अगर अपने आसपास, और सिचुएशन इतनी बद से बदतर, out of control, black marketing जिस तरीके से चल रही है वो काफ़ी दुखद है। और उसमें हम ये भी नहीं कह सकते कि गवर्नमेंट्स का ही खाली दोष है, क्योंकि हम जैसे लोग ही होते हैं जो यहाँ पे ब्लैक मार्केटिंग को बढ़ावा देते हैं। क्लियरली मैं अप फ्रंट आपके सामने कहूँगा, तो इसीलिए Share Market में भी आपको काफ़ी उतार चढ़ाव, काफ़ी वोलेटिलिटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे भी ज़्यादातर अगर आप देखें तो लंबी दूरी की मिसाइल्स के ऊपर ही फोकस करें। और यहाँ पे ऐसी सिचुएशन में जो स्टॉक मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जरा उसकी देखते हैं, डिटेल में बात करते हैं। वो कोई और नहीं, थायरोकेयर टेक्नोलॉजीज लिमिटेड है। क्योंकि आज की डेट में आप देख पा रहे हो कि किस तरीके से टेस्ट कोविड की वजह से जो इम्पैक्ट आ रहे हैं वो न केवल लंग्स में बल्कि आपके ब्लड को देखिए, ब्लड क्लॉटिंग के इश्यूज आ रहे हैं और कोविड के इलाज के बाद भी काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशंस रह रही हैं। और मैं कहूँगा आप लोगों से एक मेरी रिक्वेस्ट है कि चीज़ों को लाइटली बिल्कुल भी ना, और मेरी रिक्वेस्ट उन लोगों से है जो कि खासकर यंग जनरेशन, मैं ये कहूँगा 25 से 40-45 तक के जो लोग हैं, यंग जनरेशन में इनको इसलिए कह रहा हूँ, 25 से 35 के लोग जो थोड़ा सा केयरलेस होते हैं, मैं क्लियरली कहूँगा मैक्सिमम पीपल इस कैटेगरी के थोड़ा सा केयरलेस होते हैं और वो जो स्टार्टिंग की चीज़ों को इग्नोर करते हैं, चीज़ों को लाइटली ले रहे हैं, उसकी वजह से चीज़ें काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो रही हैं। ये मेरा क्लियर मैसेज है आप सब लोगों के लिए कि यहाँ पे चीज़ों को लाइटली ना लें, क्योंकि जब आप स्टार्टिंग में चीज़ों को कंट्रोल कर पा रहे हो तो बहुत ही बढ़िया, अदरवाइज चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो रही है और आपको एडिशनल चीज़ों की फिर ज़रूरत पड़ रही है। देखिए थायरोकेयर टेक्नोलॉजीज क्यों लेके आए हैं हम, कारण क्या है, न केवल टेस्टिंग बल्कि इसके अलावा टेक्निकल एनालिसिस पे भी कुछ हमें दिखा था। फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग शेयर है, डेट फ्री स्टॉक है, छोटा स्टॉक जरूर है। अगर आप देखो यहाँ पे डायग्नोसिस टेस्टिंग के लिए हमारे पास दो मेजर कंपनीज आती है, डॉक्टर लाल पैथ लैब्स और Thyrocare technologies. Doctor Lal path lab देखिए 24,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, बड़ा शेयर है और अगर आप देखोगे तो डेट फ्री स्टॉक है, लेकिन पी रेशियो काफी ज्यादा है 99 का।
और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो 75 की पी रेशियो पे ट्रेड कर रहा है, तो ऑलरेडी लोग खूब माल दबा चुके हैं। हाई पी स्टॉक जरूर है, क्या प्रॉफिटेबिलिटी भी है या नहीं है उसको भी देखते हैं। देखिए प्रॉफिट किस तरीके से ग्रो कर रहा है, जबरदस्त तरीके से प्रॉफिट में ग्रोथ है। ये रेवेन्यू को देखोगे 183 करोड़ से बढ़ता हुआ ऑलमोस्ट 450 करोड़ तक चला गया। और उसी तरीके से देखिए 45 करोड़ का प्रॉफिट था 2015 में, जो कि अभी 90 करोड़ के अराउंड है। मैं यही कहूंगा आने वाले टाइम में ग्रोथ जैसे सिचुएशन चल रही है उस हिसाब से बढ़िया देखने को मिल सकता है। तो ये नंबर्स आपने थायरोकेयर टेक्नोलॉजीज के देखे, डॉक्टर लाल पैथलैब्स की भी अगर हम बात करें, और ये बड़ा स्टॉक है इस जगह पे आप देखोगे इस टाइम पे कितने होम कलेक्शन सैंपल, अब थोड़ा सा कोविड की टेस्टिंग में भी आ, मैं कहूँगा किट्स का इशू आ रहा है, किट्स इन द सेंस की टेस्टिंग किट है जो वहाँ पे कमी देखने को मिल रही है, डिमांड काफ़ी ज़्यादा है जिसकी वजह से कमी ज़रूर देखने को मिल रही है। बट इस सेगमेंट में थायरोकेयर जो है वो छोटा प्लेयर है और डॉक्टर लाल पैथलैब बड़ा प्लेयर है। मेरा फोकस मेजरली अभी के टाइम पे फार्मा और इस तरीके के स्टॉक्स पे ज़्यादा है, क्योंकि मैं आपको अभी जैसे सन फार्मा की बात कर रहा था, ग्लैनमार्क की बात कर रहा था अभी पुराने कुछ वीडियोस में, और इससे पहले जो कल हम आपके लिए वीडियो लेके आए थे, ये वीडियो किसी और का नहीं बल्कि Daawat, यानी कि Daawat जो कंपनी है एल टी फूड्स, इसी की हमने बात करी थी। तो देखिए क्या सिचुएशन, सेवेंटी रुपीज, सबसे पहले तो हम इसको सिक्सटी रुपीज से ट्रैक कर रहे थे अप्रैल एक से, अप्रैल एक से सिक्सटी से ये सेवेंटी की रेंज में गया और अब ये एटीज के लेवल को भी पार कर गया। अब आप कहोगे वाओ, देखिए इंपल्स करेक्शन, इंपल्स करेक्शन और बिल्कुल उसी तरीके की करेक्शन रिजॉल्व हुई और ये इंपल्स, आप कहोगे वाह। आप देखिए, और ये वीडियो ज्यादा दूर का नहीं है, ये वीडियो मई सेकंड का वीडियो है, लेकिन अब मैं आपके लिए इस वीडियो का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर दे देंगे। आप देखिए अप्रैल एक के वीडियो को भी देखिए, मई दो के वीडियो को भी देखिए, और ये Daawat का है मैं कहूंगा, और लेकिन बढ़िया मूवमेंट इसने हमें दिया। और बट इसी की बात नहीं करते, अब चलते हैं थायरोकेयर की तरफ और समझने की कोशिश करते हैं क्यों हम इस स्टॉक को आपके लिए लेके आए। और अभी के टाइम पे जैसे कि मैं आपको कह रहा हूँ कि लंबी दूरी की मिसाइल्स के ऊपर काम करें, क्यों ऐसा? क्योंकि अभी जिस तरीके से चीजें चल रही है वहां पे आपको अनसर्टेनिटी देखने को मिल सकती है, और लंबी दूरी की मिसाइल्स में क्या होता है कि वहां पे आपको पता है कि जो आपकी रेंज है, जो आपकी रेंज है, स्टॉप लॉस है, वो काफी दूर है, तो इसीलिए वहां पे स्टॉप लॉस हिट होने के यानी कि रिस्क मैनेजमेंट थोड़ा सा प्रॉपर रहता है। अब ये देखिए जरा, रैली आई पहली पिछले साल, करेक्शन देखिए दो महीने का, फिर रैली। अगर आप ओवरऑल देखोगे इस पूरी जंप को, जो कि बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही खतरनाक था, ऑलमोस्ट 400-500 के रेंज से ये स्टॉक जाता है 1200 की रेंज तक एक बड़ा जंप। इस बड़े जंप के बाद एक बढ़िया करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी जो आई और उसके बाद ये रैली स्टार्ट हुई। फिर एक बड़ी कैंडल के बाद बनता है हमारा छोटी कैंडल, यानी कि इसी तरीके की सिचुएशन जो लास्ट ईयर जुलाई अगस्त में देखने को मिली थी। अब आपको क्या यार बहुत ही बढ़िया बात है। तो ये तो हो गया इसका मंथली चार्ट। यही नहीं रुकेंगे, आगे चलेंगे, यानी कि वीकली पे चलेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। इस पूरी की पूरी करेक्शन को देखोगे वीकली चार्ट्स पे तो ये पूरी की पूरी करेक्शन हमारी हुई है हाई मोमेंटम एरिया, यानी कि एमएसीडी के जीरो के ऊपर हमारा हाई मोमेंटम एरिया है। और देखिए बुलिश क्रॉस की फॉर्मेशन भी हो गई है, यानी कि एक रैली दो वीक का, फिर एक करेक्शन, और अब ये लेवल जो है ये पार होते ही आपको मिलेगा बढ़िया मौका, वीकली का स्टॉप लॉस आपके पास तैयार है। लेकिन मैं यही कहूंगा आपको अगर यहाँ पे इन्वेस्ट करना है तो रिस्क मैनेजमेंट हमेशा आपकी टॉप प्रायोरिटी रहती है। देखिए मैं आपको एक बात कहूंगा, रिस्क मैनेजमेंट टॉप प्रायोरिटी रहती है, लेकिन एक सिचुएशन होती है, जैसे कि आज की सिचुएशन में मान के चलिए लोगों ने करोड़ों का इंश्योरेंस करा रखा है, करोड़ों का मेडिकल इंश्योरेंस की बात करते हैं, लेकिन क्या आज की डेट में बेड मिल रहे हैं? नहीं मिल रहे। आपके देखिए जो रिस्क मैनेजमेंट की चीज है वो बहुत ही एक आध रेयर सिनेरियो है, वहां पे जो फेल होने की चीज है मैं आपको बिल्कुल फ्रैंकली फैक्ट के साथ बता रहा हूं। देखिए कोई बेड मिल रहे हैं भाई, बेड ही नहीं मिल रहे हैं हॉस्पिटल्स में, तो कैसे कैसे आपका इंश्योरेंस काम आएगा? ये ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी। यानी कि यानी कि आप जैसे स्टॉप लॉस लगा के चल रहे हो, कभी-कभी ऐसी सिचुएशन भी आती है कि चीजें एकदम खतरनाक तरीके से नीचे गिरती है, ड्रास्टिकली नीचे गिरती है, तो इसलिए आपको वहां पे भी तैयारी जरूर करनी है। ये देखिए, और ये लेवल जैसे पार होगा तो पहले तो इसको ज्यादा नहीं, ऑलमोस्ट 1200 का लेवल है। फिर इस लेवल को ब्रेक करने के लिए हमको क्या चाहिए होता है? ब्रेक करने के लिए ब्रेक करने के लिए हमको चाहिए होता है कंसोलिडेशन, करेक्शन, पुल बैक, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो एक रैली, एक करेक्शन, फिर रैली, फिर करेक्शन या फिर पुल बैक, इसके नियर बहुत इंपॉर्टेंट। और आरएसआई पे देखिए बहुत ही बढ़िया सिचुएशन। लेकिन अभी यही नहीं, अब मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे लेके चलूंगा और आपको थोड़ा और सिचुएशन देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। डेली टाइम फ्रेम जब रैली आई, ये देखिए अब आप इस रैली के साथ वॉल्यूम देखिए, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम। ये करेक्शन चला डेली पे भी, जो करेक्शन चला उसमें देखिए वॉल्यूम बिल्कुल खत्म वॉल्यूम, बीच में जो बाइंग हुई वो बढ़िया हुई, फिर से वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, और फिर से ये करेक्शन जो है, मैं आपको यही कहूंगा ये लेवल जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है पार करने ब्रेकआउट के लिए। और ब्रेकआउट भी ये बुलिश क्रॉस के बाद पहली करेक्शन है, और इसके लिए ये ब्रेकआउट के लिए मैं कहूंगा धीरे-धीरे सिचुएशन कुछ इस तरीके से बने तो और भी मजा आए। तो अभी के टाइम पे सबसे सेफ साइड जो मुझे देखिए, मुझे जो लगता है, आपको कुछ अलग लग सकता है, वो अलग बात है, बट जो मुझे लगता है वो ये है कि फार्मा सेक्टर, क्योंकि अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से सोच रहे हो, डाउन द लाइन वन टू ईयर के पर्सपेक्टिव से सोच रहे हो, कहाँ पे डिमांड है? आप डिमांड है फार्मा सेक्टर में, तो वहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटीज, लेकिन वहाँ पे भी अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो risk management should always be your top priority. जैसा कि मैं आपको हमेशा कहता हूं कि रिस्क मैनेजमेंट क्यों टॉप प्रायोरिटी होती है, आपको इंपॉर्टेंट बात मैं ये बताऊं। अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, मान लो आपका रिस्क किसी स्टॉक में, किसी स्टॉक में आप ओनली थाउजेंड रुपीज का उस इन्वेस्टमेंट में रिस्क लेना चाहते हो, तो आपके एंट्री पॉइंट, आपके स्टॉप लॉसेस अगर उसको अफोर्ड कर पा रहे हैं, आपके स्टॉप लॉसेस को, आपके रिस्क मैनेजमेंट की चीजों को, तभी उसमें इन्वेस्ट करें, अदरवाइज अवॉइड कीजिए, सिंपल सी चीज है। तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you, thank you for watching the video.